नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focus Study with Abhi में। तो हम लोग alp technician 2018 का previous year question आज हम लोगों का सेट नंबर थ्री होने वाला, ठीक है ना। तो आज हम लोग सेट नंबर थ्री में जो आपके पीसीएम ट्रेड में पूछे गए फिजिक्स के क्वेश्चन है, ठीक है, खास करके अभी मैं आपको लाइट पे फोकस कर रहा हूँ क्योंकि हम लोगों ने लाइट को पढ़ा है, साउंड पढ़ा है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव और वेव और फिर वर्क एनर्जी पावर। तो जो चीज़ें हम लोग पढ़ लिए मैं उन सारे क्वेश्चन को अभी कलेक्ट कर रहा हूँ। तो अभी जैसे लाइट के मैं क्वेश्चन को कलेक्ट करके पूरा प्रैक्टिस करवा दे रहा हूँ। जैसे कि मैंने आपको ह्यूमन आई नहीं भी पढ़ाया, लेकिन फिर भी मैंने जो पी वाई क्यू सेट में कल वाला जो आपका डिस्कशन कराया, आपको पूरा क्रिस्टल क्लियर कर दिया, ठीक है ना। तो उसी प्रकार से पूरे हम लोग previous year के क्वेश्चन करेंगे और अच्छे अच्छे क्वेश्चन जो है मैं उनको ही डिस्कशन करूंगा, ठीक है ना, ताकि चीज़ें आपको कंसेप्ट भी मिल सके, चीज़ों को आप आ, समझ भी सके। ये ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, focus Study with Abhi है। engineering drawing का भी क्लास हम लोग स्टार्ट किए हुए हैं और basic science में हम लोग फिजिक्स, वर्क एनर्जी, पावर, अब हम लोग एनर्जी सेक्टर को मतलब कि ऑलमोस्ट ख़त्म करने वाले हैं। पोटेंशियल एनर्जी बचा हुआ है और फिर उसके हम लोग न्यूमेरिकल वगैरह सब कुछ करेंगे। तो चलिए आज का क्वेश्चन लेते हैं जो आपका पूछा गया सवाल है। अच्छा सवाल है ये भी, एक दो सवाल तीन सवाल लेंगे, ठीक है ना। तीनों सवाल एक अच्छे रेंज पे है और एक तो आपका वर्क एनर्जी पावर का ही मैंने ले लिया कि दिखाया हूँ कि देखिए किस किस प्रकार का क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। देखिए क्वेश्चन क्या बोला गया, हिंदी इंग्लिश में दोनों में मैं डिस्कशन कर दूंगा, एकदम परेशान नहीं होना। बोला गया है कि a convex lens of focal length 50 centimetre is kept coaxial in contact with a lens of unknown focal length. If the combination behave like a diverging lens of focal length 50 centimeter, then find the power of unknown lens. Hindi में पढ़ रहा हूं मैं कि कोई एक कॉन्वेक्स लेंस है, यानी कि कोई एक आपके पास उत्तल लेंस है, ठीक है ना, जिसकी फोकस दूरी 50 सेंटीमीटर है और उसके साथ में एक और कांटेक्ट में एक लेंस रखी गई है, ठीक है ना, जो लेंस के बारे में आपको नहीं बताया गया, अननोन है, वो या तो उत्तल लेंस भी हो सकता है, अवतल लेंस भी हो सकता है, और उसकी अपनी क्या होगी, एक फोकल लेंथ भी होगी, फोकस दूरी भी होगी, ठीक है ना भाई, क्योंकि कोई भी लेंस है तो उसकी अपनी क्या होगी, फोकस दूरी होगी, उसकी अपनी क्या होगी, रेडियस होगी, उसकी अपनी क्या होगी, पा, पावर होगी। तो आपको यही बोला गया कि एक तो आपके पास उत्तल लेंस है जिसकी फोकस दूरी 50 सेंटीमीटर है और उससे ही जस्ट सटा करके एक और लेंस रखा गया है जिसकी फोकस दूरी अननोन है और वो लेंस के बारे में आपको नहीं बताया गया। और जब दोनों को आप कंबाइन करते हैं, ठीक है ना, दोनों को कंबाइन करने पर जो समतुल्य जो लेंस बनता है वो आपका अपसारी लेंस की तरह ट्रीट कर रहा है। अपसारी मतलब कि आपका हो जाएगा अवतल लेंस, ठीक है, जिसकी फोकस दूरी दे दी गई है 50 सेंटीमीटर। तो आपसे पूछा गया है कि find the power of unknown lens, यानी जो लेंस के बारे में आपको नहीं बताया गया था उसका आपको बताना है पावर। देखिए मैं फिगर में भी आपको समझा देता हूँ क्या दिया गया है क्वेश्चन में।
क्वेश्चन में ये बोला गया है क्या कि a convex lens of focal length, एक आपको दिया गया है उत्तल लेंस, ठीक है भाई, एक आपको उत्तल लेंस दे दिया गया है, इसकी आपको फोकस दूरी दे दी गई है कितनी, 50 सेंटीमीटर, ठीक है। सिंपल सी बात है, इसकी अपनी क्या होगी, पावर भी होगी, तो मैं मान ले रहा हूँ पावर वन है। फिर बोला गया है क्या कि उसके कोएक्सियल में कांटेक्ट में विथ अ लेंस जो अननोन है वो रखी गई है, तो मैं क्वेश्चन मार्क दे रहा हूँ इसके कम, इसके कांटेक्ट में एक और लेंस रखी गई है, ठीक है ना। तो ये जो भी लेंस होगी या तो उत्तल हो सकती है या फिर क्या होगी, अवतल होगी, कॉन्वेक्स या कॉनकेव। तो इसकी अपनी क्या होगी, फोकल लेंथ होगी, ठीक है, और इसकी अपनी क्या होगी, पावर होगी भाई, ठीक है। तो इन दोनों को जब आप कंबाइन करते हो तो जो इफेक्टिव या फिर बोल सकते हैं इक्विवेलेंट या फिर बोल सकते हैं समतुल्य, जो लेंस की तरह ये दोनों को जब आप कांटेक्ट किए तो जो लेंस की तरह ये काम करता है वो आपका क्या है, एक डाइवर्जिंग है। डाइवर्जिंग कहने का मतलब ये है कि आपको ये बताया गया है अपसारी। अपसारी बोलने का मतलब यही है कि ये कैसा लेंस होगा, तो ये आपका एक अवतल लेंस होगा, ठीक है ना, यानी ये कैसा होगा, तो कॉनकेव लेंस की तरह काम कर रहा है। कब, जब इन दोनों को कांटेक्ट में दो, अब ये दूसरा लेंस के बारे में आपको कुछ नहीं बताया गया और आपसे यही पूछा गया दूसरा लेंस का आपको पावर बताना है। तो पहले तो ये आइए, पहले और चीज़ क्या दिया गया उसको देख लेते हैं। तो आपको बोल दिया गया कि जब कंबाइन करते हैं, इफ द कॉम्बिनेशन, जो कॉम्बिनेशन जो है बिहेव कर रहा है कैसा, अपसारी लेंस की तरह, डाइवर्जिंग लेंस की तरह। तो और आपको दिया गया कि इसकी जो फोकल लेंथ है यानी कि एफ इक्विवेलेंट यानी कि समतुल्य फोकस जो दूरी है इसकी दे दी गई है 50 सेंटीमीटर, ठीक है भाई। अब देखिए आपसे क्या निकालना है, आपको पावर निकालना अननोन लेंस का, यानी कि P2 हमें निकालनी है। तो कैसे निकालेंगे, तो P2 हमें निकालना है, तो P2 निकालने के लिए हमें क्या पता होना चाहिए, वन बाई एफ टू होना पता होना चाहिए भाई, ठीक है ना, यानी कि फोकस दूरी, फोकल लेंथ जो दूसरी लेंस है वो पता होना चाहिए। तो पहले तो हमें ये पता करना होगा कि ये कौन सा लेंस है, उत्तल लेंस है या फिर अवतल लेंस है। तो कैसे पता करेंगे इसको समझिएगा। देखिए सबसे पहले हम यहाँ से आपको पता है क्या पी इक्विवेलेंट, जब दो लेंस हो तो उसको हम क्या करते हैं, P one plus P two, ठीक है, ये आपको पता है, पहले वाले क्लास आप देखे होंगे तो। तो इसका लिख सकते हैं one by F equivalent, one by F one plus one by F two. P equals to क्या होता है, वन अपन एफ होता है ना पावर की फॉर्मूला, ठीक है भाई। तो ये दो लेंस है तो दोनों लेंस की मैं इक्विवेलेंट पावर निकालूं तो क्या होगा, पावर इक्विवेलेंट यानी कि इसकी जो ये, इसकी क्या होगी, इसकी जो पावर है पी इक्विवेलेंट है, ठीक है ना भाई, पी इक्विवेलेंट है। तो ये मैं निकाल रहा हूँ कैसे, P1 इसकी पावर और जो दूसरी लेंस है उसकी पावर मैंने ले लिया। तो मैं पी इक्विवेलेंट को और क्या लिख सकता हूँ, वन बाई एफ लिख सकता हूँ। P1 को क्या लिख सकता हूँ, वन बाई एफ वन लिख सकता हूँ। P2 को क्या लिख सकता हूँ, वन बाई एफ टू लिख सकता हूँ, ठीक है। अभी तक कोई दिक्कत नहीं। अब आइए हमें क्या दे दिया गया, एफ इक्विवेलेंट दे दिया गया, तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ। अच्छा अब ये मुझे ये बताइए कि जो एफ इक्विवेलेंट होगी, ठीक है ना, ये एफ इक्विवेलेंट पॉजिटिव में होगी या नेगेटिव में होगा, ये भी आपको डिसाइड करना होगा। क्यों? क्योंकि ये आपका कौन सा लेंस है, अपसारी है, यानी कि ये कैसा लेंस है आपका, कॉनकेव है, यानी कि ये कैसा है, अवतल लेंस है। और अवतल लेंस और फोकस दूरी क्या होती है, माइनस होती है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये क्वेश्चन में गिवन नहीं है, आपको खुद आइडेंटिफाई करना होगा। तो ये आपको दे दिया गया है one by minus fifty centimetre, ठीक है।
एफ वन, एफ वन कैसा है, कॉन्वेक्स है, तो एफ वन क्या होगा आपका, पॉजिटिव होगा भाई, ठीक है ना, उत्तल है आपका, तो ये 50 सेंटीमीटर पॉजिटिव में ही होगा। तो इसको हम लिख दे रहे हैं one by fifty plus one by F two. तो यहाँ से हम एफ टू अगर निकालें, वन बाई एफ टू को इधर रखते हैं और इसको हम इधर ले आते हैं, तो क्या हो जाएगा आपका माइनस वन बाई फिफ्टी और माइनस वन बाई फिफ्टी, ठीक है ना। इसको मैंने इधर ले आया तो क्या आ जाएगा माइनस वन बाई फिफ्टी। तो यहाँ मैं एलसीएम अगर लूँ तो फिफ्टी एलसीएम आ जाएगा, तो माइनस वन माइनस वन यानी कि one by F two equals to क्या आ जाएगा माइनस टू बाई फिफ्टी, ठीक है। इसको मैं यहाँ से कट कर दूँ तो ये आपका आ जाएगा minus one by twenty five centimetre, यानी कि एफ टू अभी आपका वैल्यू कितना आ गया माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। अब देखिएगा यहाँ से आपको क्या क्या डाटा मिल गया है, यानी कि जो दूसरी लेंस है उसकी फोकस दूरी आ गई है माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, और माइनस क्या बता रहा है, ये कौन सा लेंस होगा दूसरा, ये आपका होगा कॉन्केव लेंस, यानी ये कैसी लेंस होगी, तो ये आपकी अवतल लेंस होगी। तो चलिए आप ने, नेचर पता कर लिए कि ये लेंस का कैसा नेचर होगा, उत्तल लेंस होगा या फिर अवतल लेंस होगा, कैसे पता कर लिया आपने, फोकस दूरी निकाल करके, ठीक है। अब आपको निकालना क्या है, पी टू निकालना, यही आपको निकालना था, हाँ जी। तो अब बस सिंपल था, हम लोग पी टू निकाल लेंगे। पी टू इक्वल्स टू क्या होता है one upon F two, F two अभी हमने निकाला कितना माइनस ट्वेंटी फाइव, ठीक है ना, माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर है भाई ये। अब देखिए ये सेंटीमीटर है और पावर की जो यूनिट होती है क्या होती है, डायोप्टर, एसआई यूनिट। तो इसको हम क्या करेंगे, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो ये ऊपर आ जाएगा क्या हंड्रेड आपका, तो पच्चीस चौके सौ, ठीक है ना। यानी पी टू क्या आ गई आपकी माइनस, ये माइनस साइन फोर डायोप्टर, यानी जो दूसरी लेंस है उसकी नेचर कैसी है, तो वो एक अवतल लेंस है, और दूसरा इसका पावर भी पूछेगा तो भी आप बता दीजिएगा, और अगर फोकस दूरी पूछे जाएगा तो ये भी आप बता दीजिएगा। देखिए कितना अच्छा सवाल आपसे पूछा गया था ये, ठीक है भाई। आई होप आपको समझ में आ गई होगी। चलिए अब चलते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। दूसरा क्वेश्चन ये भी बहुत तगड़ा क्वेश्चन। देखिए ये सब क्वेश्चन अगर आप अटेम्प्ट कर लिए एक बार या फिर कंसेप्ट बिल्डअप हो गया तो यकीन मानिएगा सर आपका बहुत अच्छा हो जाएगा फिजिक्स चैप्टर। चलिए क्या बोला गया है, एक मिनट भाई। क्वेश्चन में क्या बोला गया आपसे कि two lens of power 15 dioptre minus five dioptre are placed in contact. Hindi में भी मैं बताऊंगा। What will be the position of image formed by this combination for an object placed at 30 centimeter? Hindi में सुनिएगा, दो लेंस है जिसकी क्षमता दे दी गई है प्लस फिफ्टीन डायोप्टर और माइनस फाइव डायोप्टर, जिसको एक साथ रखा गया है, ठीक है ना, दो लेंस को। अब प्लस का मतलब क्या समझ में आ रहा है, ये कौन सी लेंस होगी, प्लस है यानी कि ये कॉन्वेक्स लेंस होगी यानी कि उत्तल लेंस होगी, माइनस है यानी ये कैसी लेंस होगी, तो अवतल लेंस होगी भाई, ठीक है। यहाँ पे आगे आपसे पूछा गया है कि what will be the position of image. आपसे ये पूछा गया है कि जो प्रतिबिंब जो बन रही होगी इन दोनों के कॉम्बिनेशन के बाद, ठीक है ना, एक आपका समतुल्य लेंस बनेगा जो या तो कैसा ट्रीट करेगा, एक आपको क्या दिया गया है, देखिए भैया <clears throat> एक आपको दे दिया गया है उत्तल लेंस और एक आपको दे दिया गया है अवतल लेंस। अब इन दोनों के कॉम्बिनेशन से एक समतुल्य लेंस की तरह ये बिहेव करेगा, ठीक है ना। तो इसमें जब आप कोई ऑब्जेक्ट देखोगे तो इसमें जो इमेज बनेगी, आपसे पूछी गई है इस इमेज की दूरी, what will be the position of image, जो कॉम्बिनेशन आपने किया है उस उस लेंस से जो इमेज बनेगी उसकी दूरी आपसे पूछी गई है और आपको बोला गया है कि जो ऑब्जेक्ट रखा गया है उस कॉम्बिनेशन से कितने दूर में, तो 30 सेंटीमीटर की दूरी में। इसको मैं और अच्छे से आपको समझा देता हूँ, देखिएगा। <clears throat> आपको बोला गया है कि द टू लेंस, यानी कि टू लेंस है जिसका पहला पावर आपको दे दिया गया है प्लस फिफ्टीन डायोप्टर और एक पावर दे दिया गया है माइनस फाइव डायोप्टर। तो हम पी प्लस है तो हम इससे समझ में गए तो ये कैसा लेंस आपका कॉन्वेक्स लेंस है और माइनस है तो ये आपका कैसा हो जाएगा, कॉनकेव लेंस हो जाएगा, ठीक है। इसके कॉम्बिनेशन हमने जब कर दिया तो एक आपका इक्विवेलेंट लेंस बनेगा, वो कैसा लेंस होगा ये मुझे नहीं पता, अभी हम पता करेंगे सबसे पहले। तो सबसे पहले यहाँ पे आप आइए, इसका पी वन आपको दिया कितना, फिफ्टीन डायोप्टर, और इसका पी पी टू आपको दे दिया गया क्या, माइनस फाइव डायोप्टर, ठीक है भाई। यहाँ तक कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप यहाँ पर जो भी लेंस बनेगा, ठीक है ना, तो आप क्या पी इक्विवेलेंट निकाल सकते हैं इस कॉम्बिनेशन करने के बाद जो पी इक्विवेलेंट आएगा क्या आएगा, P one plus P two आएगा। पी वन की वैल्यू क्या है, प्लस फिफ्टीन है और माइनस फाइव है, यानी कि प्लस टेन डायोप्टर आया है। यानी कि प्लस क्या बता रहा है, यह कैसा लेंस होगा, तो ये आपका कॉन्वेक्स लेंस होगा, यानी कि ये कैसा लेंस होगा, अपना उत्तल लेंस होगा, ठीक है ना। इसकी पी इक्विवेलेंट कितनी आ गई, टेन डायोप्टर, तो इसकी अपनी क्या होगी, एफ इक्विवेलेंट भी आएगा भाई, बोलिए आएगा कि नहीं आएगा, बिल्कुल आएगा। अब हमें क्या निकालना है, अब ये जो जो समतुल्य ये लेंस आया, ये जो इक्विवेलेंट लेंस आया है, ठीक है ना, ये मैं यहाँ बना रहा हूँ इस प्रकार से कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। अब बोला गया आपसे क्या कि इस लेंस से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर, देखिए 30 सेंटीमीटर की दूरी पर आपने एक ऑब्जेक्ट रखा है, यहाँ पर आपने कोई एक ऑब्जेक्ट रख दिया 30 सेंटीमीटर की दूरी पर, ठीक है। अब जो इमेज बनेगा, इसका इमेज कहाँ बनेगा, इधर कहीं बनेगा, तो मैं मान के चलता हूँ इसका इमेज यहाँ बन रहा है। तो आपको ये डिस्टेंस आपको निकालनी है, भी की वैल्यू निकालनी है। तो हमें लेंस फार्मूला यूज़ करना पता है, क्या होता है, one by F equals to one by V minus one by U. तो यहाँ से हम वन बाई भी कर लेंगे, इधर रखेंगे और वन बाई यू को उधर ले जाएंगे, तो one by F minus one by U, ठीक है। तो यहाँ से हम भी के वैल्यू निकाल सकते हैं, बट you तो पता है बट एफ नहीं पता है हमें, ठीक है ना। इसकी क्या एफ आपको पता है, एफ इक्विवेलेंट पता है, नहीं पता है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, पहले एफ इक्विवेलेंट निकालना पड़ेगा। तो कैसे निकालेंगे, इसका पी हमें इसका पता है कितना, टेन डायोप्टर है, तो वन बाई एफ इक्विवेलेंट हो जाएगा भाई। तो वन बाई एफ की वैल्यू कितनी है, टेन है, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट वन मीटर आया, यानी कि आपका one by F equivalent equals to क्या आया, जीरो पॉइंट वन मीटर आया कि नहीं आया। अच्छा ये मीटर में है तो इसको हम सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे, तो इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये आपका आ गया क्या, एफ इक्विवेलेंट एक मिनट भाई, ये गलती हो गया, इधर देखिएगा। इसका हमें क्या निकालना है, एफ निकालना है, एफ इक्विवेलेंट। तो पी इक्विवेलेंट इक्वल्स टू क्या होगा, वन अपन एफ इक्विवेलेंट होगा, होगा ना। तो एफ इक्विवेलेंट निकालेंगे, इधर आएगा, एफ इक्विवेलेंट इधर आ जाएगा, तो क्या आएगा, मैंने फॉर्मूला ही उल्टा कर दिया भाई। तो ये इधर आ जाएगा, पी इक्विवेलेंट नीचे आ जाएगा, तो पी इक्विवेलेंट मैंने कितना निकालना, टेन निकाला भाई, ठीक है। ये आपका क्या है, ये आपका जो टेन आया यानी कि कितना आया, जीरो पॉइंट वन, यानी एफ इक्विवेलेंट आपका कितना आया, जीरो पॉइंट वन मीटर में आया। अब इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो क्या करेंगे, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो यानी कितना आ जाएगा एफ इक्विवेलेंट टेन सेंटीमीटर। और ये कैसा होगा, पॉजिटिव या नेगेटिव, तो कौन सा लेंस है भाई, कॉन्वेक्स लेंस है, तो फोकस की वैल्यू क्या आएगी, पॉजिटिव आएगी, तो पॉजिटिव भी आई है। अब बस एफ की वैल्यू मिल गई है, यू की वैल्यू हमें पता है, दे दिया गया है तीस सेंटीमीटर, बस यहाँ से निकाल लेंगे। One by V equals to one by F कितना, ten minus one by U की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस थर्टी। ये क्या आएगा, यू की वैल्यू क्या लेंगे, माइनस थर्टी लेंगे ना, तो माइनस माइनस क्या आ जाएगा, ten minus minus plus thirty. LCM कितनी आएगी आपकी, तीस आएगी, दस या तीस प्लस वन यानी थर्टी बाई फोर आ जाएगा आपका, ठीक है भाई। कुछ तो गलती हो रहा है, ठीक है ना, कहाँ गलती हो रहा है देखिएगा। One by F equals to क्या होता है, one by V minus one by U, ठीक है। यहाँ से हम क्या करेंगे, वन बाई वी इधर लिखे, अच्छा देखिए यहाँ यही गलती है कि वन बाई यू इधर आएगा तो ये क्या हो जाएगा, पॉजिटिव में होगा, ठीक है ना, ये आपका क्या हो जाएगा, पॉजिटिव में होगा। वही मैं सोचूं इतना ज़्यादा कैसे आए, तो ये अब माइनस माइनस तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका, माइनस रहेगा, माइनस प्लस माइनस है तो माइनस, तो थ्री माइनस वन क्या आ जाएगा आपका, थ्री माइनस वन क्या आ जाएगा, two by thirty, one by V की वैल्यू, तो इसको यहाँ से काटिएगा तो पंद्रह, यानी भी की वैल्यू क्या आई आपकी, पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है ना। और भी की वैल्यू क्या आएगी, पॉजिटिव में आएगी बिल्कुल, क्योंकि इस साइड बन रहा है, राइट साइड इमेज बन रहा है, तो भी की वैल्यू कितना आ गई, पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है भाई। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, भी की वैल्यू कितना आ जाएगा इसका, पंद्रह सेंटीमीटर आंसर। समझ में आया कि नहीं आया? यहाँ पे बस थोड़ा सा गलती हो गया था, बाकी कुछ नहीं है। अगला सवाल और भी अच्छा सवाल वर्क एनर्जी पावर से, देखिए बहुत ही अच्छा सवाल है ये, और ये सवाल आपके एग्जाम में पूछा गया सवाल है। देखिए उन्नीस फरवरी दो हज़ार उन्नीस का ये पूछा गया सवाल है। क्या बोला गया है कि 0.5 केजी वजन वाले गेंद की गति को 4 मीटर प्रति सेकंड से बढ़ाकर 8 मीटर प्रति सेकंड करने के लिए कितना कार्य करने की आवश्यकता है। How much work is needed to increase the speed of a ball of mass 0.5 KG is 4 metre per second to 8 metre per second. आपसे पूछा गया है कार्य, यानी कि आपसे पूछा गया है वर्क, और आप बोलेंगे सर वर्क इक्वल्स टू होता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, आपने यही पढ़ाया है, ठीक है। लेकिन देखिए आप एक चीज़ यहाँ पर ये समझिए, क्योंकि यहाँ पर इस फार्मूला को आप यूज़ करेंगे तो नहीं बनेगा, क्योंकि आपके पास क्या दिया हुआ, मास दिया हुआ है 0.5 केजी, फिर आपको क्या दे दिया, इनिशियल वेलोसिटी दे दिया गया फोर मीटर पर सेकेंड और फाइनल वेलोसिटी दे दिया गया है आठ मीटर पर सेकेंड। अब ये सोच रहे हैं सर यू भी कैसे लिखे, देखिए गेंद की जो गति है पहले चार मीटर प्रति सेकंड थी, तो यू क्या होती है, इनिशियल वेलोसिटी होती है, प्रारंभिक वेग होती है, ठीक है। और फाइनल वेलोसिटी आठ मीटर प्रति सेकंड, जिसको भी से रिप्रेजेंट करते हैं, अंतिम वेग हो गया, ठीक है ना, फाइनल वेलोसिटी। तो यहाँ पर आप इसको कैसे यूज़ करेंगे, तो देखिए हम लोग जब स्पीड एंड वेलोसिटी पढ़ेंगे तो वहाँ पर इक्वेशन, मोशन ऑफ इक्वेशन पढ़ते हैं। डिस्प्लेसमेंट इक्वल्स का एक फार्मूला होता है, वी स्क्वायर इक्वल टू होता है U square plus two A S होता है, ठीक है ना। तो एस क्या है, डिस्प्लेसमेंट है, तो यहाँ से हम डिस्प्लेसमेंट ये वैल्यू निकाल रहे हैं, V square minus U square equals to two A S. ये क्या आपका डिस्प्लेसमेंट है, तो यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू पुट करेंगे तो एस की वैल्यू निकालेंगे, तो एस निकाल रहे हैं यानी क्या निकाल रहे हैं, डिस्प्लेसमेंट निकाल रहे हैं, तो क्या आ जाएगा, V square minus U square by two A आएगा, आएगा बिल्कुल। तो वर्क इक्वल्स टू क्या हो गया, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, यानी एस हो गया। तो यहाँ एस की वैल्यू हम निकाल दे रहे हैं, फोर्स को आप क्या लिख सकते हैं, मास इंटू एक्सेलरेशन। डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू क्या आ गया, V square minus U square by two A. तो ये आपका ए से ए कट जाएगा, ठीक है। अब आइए ये टू है, इसको बाहर कर दे रहे हैं वन बाई टू, एम को मल्टीप्लाई करिए एक बार भी से तो एम वी स्क्वायर, ठीक है, और एक बार यू से मल्टीप्लाई करिएगा तो क्या हो जाएगा, एम यू स्क्वायर। अब देखिए इसको मैं और थोड़ा डिटेल में लिख दूं, ये हालांकि इतना आपको करना नहीं है, ये मैं अभी एक थ्योरम आपको बता रहा हूँ, इसलिए मैं डिराइव करके आपको बता दे रहा हूँ। आप इसको लिख सकते हैं यू स्क्वायर, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, फाइनल काइनेटिक एनर्जी, और ये क्या हो जाएगा आपका इनिशियल काइनेटिक एनर्जी, यानी प्रारंभिक गतिज ऊर्जा और अंतिम गतिज ऊर्जा। और ये क्या है आपका वर्क, यानी वर्क जो होता है किसका इक्वल होता है, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी का, ठीक है ना। वर्क इक्वल्स टू क्या आप लिख सकते हैं, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। और ये थ्योरम आपका होता है कार्य गतिज, सॉरी कार्य ऊर्जा परिमेय, ठीक है ना, कार्य ऊर्जा परिमेय बोलते हैं इसको, वर्क एनर्जी थ्योरम बोला जाता है इसको, ठीक है ना, कार्य ऊर्जा परिमेय बोलता है, बोला जाता है। तो वर्क डन इक्वल्स टू क्या आप लिख सकते हैं, एक फार्मूला आपको ये भी पता होना चाहिए क्या, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। अब इस फार्मूला को यूज़ करके आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। आपके पास ये डाटा दिया हुआ था तो कैसे, तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं work done equals to one by two दोनों में कॉमन ले ले रहे हैं और मास को भी कॉमन ले ले रहे हैं, तो one by two M common ले लिए तो क्या बचा, V square minus U square. यहाँ पर आइए देखिए वन बाई टू एम है, यहाँ भी वन बाई टू एम है, तो इसको हमने कॉमन ले लिया, क्या बचा, V square minus U square. तो वन बाई टू एम की वैल्यू क्या दी हुई है, zero point five. V square की क्या वैल्यू दी गई है, आठ मीटर पर सेकंड, यानी आठ आठ स्क्वायर यानी चौंसठ, और चार का स्क्वायर का हो जाएगा सोलह, ठीक है ना। अब इसको बनाइएगा one by two into zero point five, सोलह और चौंसठ माइनस होगा तो क्या आ जाएगा आपका, बत्तीस आएगा ना। चौदह में से छः जाएगा तो आठ, पाँच में से एक जाएगा चार, अड़तालीस, ये आ गया दस, पाँच दूनी दस, दो दूनी चार, चार एकम चार दूनी आठ, बारह चौके अड़तालीस, यानी कि वर्क डन आपका कितना आ जाएगा, बारह जूल।
ठीक है, तो ये आपको डायरेक्ट ये आपको पता होना चाहिए कि work done equals to change in kinetic energy भी होता है। हालांकि इसका मैं न्यूमेरिकल करवाता अगले सेशन में जब थर्टी सिक्स क्लास जो हम लोगों का होता basic science का। चलिए इसमें ही मैंने करवा दिया क्योंकि आपका देखिए पूछा गया ये सवाल भी था। ठीक है भाई, चलिए इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।